लेकिन लेंस में दो द्रू होते हैं क्यों भी इसलिए कि इसमें दो प्रिष्टों होते हैं और उसमें एक प्रिष्टों होता था यह दो प्रिष्टों को जोड़ करके बनाए गया वह है इकिला था ठीक है इसलिए उसमें एक जो है द्रू था और इसमें कितरे द्रू होते है तो यहां होगा आपका पीवर और यहां होगा आपका बुटाई के रुशाब तो इसमें जब आपने दुर दुर बना दिया तो यह बात ध्यांद है कि उत्तल की स्किती में आपने परिभासित करते हुए सामान भार्षा में यह कहा कि वह लेंज जो बीज में मोटा हो और किनारे किनारे बखला हो उत्तले इसका लाता प्रकास किरों के आधार पर ही आप इसे परिभासित कर सकते हो ठीक है माँने आप आप लिया अगर आप इसके समान अंतर प्रकास की कि लिया आप डाली इस तरह से ठीक है तो आप यह देख लिजए आप मुख्यत के समान अंतर रख किनारे डाले हैं यह क्या करेगा इनको मोड़ करके एक बिंद enabled पर मिलाएगा तो इस तरह से आप यह कह सकते हैं ना इसको अभिसारी लेंज कौना लेंज है नाम पढ़ गया इसका इसलिए अभिसारी देखिए अभिसारण माने होता है एक बिंदू पर मिलना और अपसरण माने होता है एक बिंदू से फैलना ठीक है तो जब प्रकास की किरणे आपको मिलती हुई दिखाई दे एक विद्दु पर शिगुडती हुई दिखाई दे तो उसको आप बोलते हैं अभी सारी किरण पुझ कैसी किरण पुझ है अभी सारी किरण पुझ और जब प्रकास की किरणे आपको एक विद्द से फैलती हुई दिखाई दे तो उसको आप बोलते हैं अप सारी किरण पुझ और जब प्रकास की किरणे ना फैले ना मिले सीधे सीधे दुरी बराबर बनाके चली जाएं तो उसको बहते हैं समांतर किरण पुझ कौछा किरण कुछ यहां दीजिए देख लीजिए यहां देखिए आपने यह बनाया ठीक है यह कोई प्रकास की किरण है अगर इन किरणों के बीच में आपने एक उत्तलेस लगा दिया तो इनकी स्किति क्यावन जाती है वही यह कंफर्म है जाकर के एक बिंदु पर मिल सारी क्या नाम देते हो अभी सारी और जब भाई कोई एक बिंदु प्रकास है अब यहां से चलने वाली प्रकास की किरणों के बीच में अंतर बराबर रहे आप अनंत दुरी तक इनके रों को खीज डालिए इनके बीच का यह बनाबर बरा रहे कहीं से कोई कमिना आए इसको आप अभी सारी क्यों करते हैं कि यह प्रकास की क्रणों को एक बिंदु पर मिलाता है इसलिए आप उत्तर लेंस को अभी सारी लेंस भी करते हैं तो यहां परिभासा में आप यह भी कर सकते हो कि उत्तर लेंस और लेंस होता है जो प्रकास की किलों का अभी सरण करे